नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और हम अपने garden के लिए बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट और शो प्लांट खोजने में लगे हुए हैं। तो ऐसे ही कुछ प्लांट मैंने ऑनलाइन मंगाए हैं। ये है anthurium और दो तीन कलर का मैंने मंगाया है, तो उसी के वीडियो मैं लेकर आई हूँ दोस्तों। और उसको मैं पौधों को दिख तो दिखलाऊंगी ही कि कैसी मैंने शॉपिंग की है और कैसे मैं इसको रिपोर्ट करूँगी ये भी दिखलाऊँगी, इसकी मिट्टी कैसे बनानी चाहिए और क्या-क्या सावधानियाँ इसमें लेनी चाहिए anthurium लगाने में, ये सब मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ दोस्तों। उम्मीद है कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगेगी, हेल्पफुल लगेगी। बिगनर्स के लिए तो काफ़ी हेल्पफुल होगा, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अच्छी लगे तो एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। लाइक से रीच बढ़ती है, हमारी वीडियो को आगे जाने का मौका मिलता है और इतनी मेहनत हम इसीलिए करते हैं ताकि आपको अच्छी से अच्छी वीडियो मैं दे सकूं। और चैनल में नए हैं अगर तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी। कमेंट में लिखना ना भूलिएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, मेरे पौधे कैसे लगे और मेरी मेरा जो ग्रोइंग टिप्स है, जो रिपोर्टिंग टिप्स है वो कैसा लगा। तो आइए वीडियो को शुरू करें। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, कुछ दिनों पहले मैंने onlineshopping की थी anthurium के प्लांट की, तो आज मैं यही दिखलाऊंगी कि देखिए मेरी onlineshopping कैसी है। फ्रेंड्स, onlineshopping में काफ़ी कई बार पौधे ख़राब हो जाते हैं और इस बार भी तीन दिन लेट से मुझे पौधे मिले। सब कुरियर वाले के गड़बड़ी से होता है, या तो उनके पास स्टाफ नहीं होते हैं या तो और कोई बहाना बनाते हैं ये लोग। इसलिए ऑनलाइन प्लांट तो लगता है कि हम मंगाएं, लेकिन काफ़ी महंगा तो पड़ता ही है और अगर ऐसी समस्याएं आ जाती हैं कि काफ़ी लेट से मिलता है तो पौधे भी मर जाते हैं। इसलिए कोशिश कीजिए कि आप अगल आसपास के नर्सरी से ही लें पौधे, थोड़ी महंगे भी मिले तब भी चलेगी, पौधा स्वस्थ देख कर ही लें। तो ये सब कुछ पौधे मैंने, ये anthurium के तीन पौधे मैंने मंगाए हैं ऑनलाइन। एक वाइट कलर का है, एक पिंक है और एक ऑरेंज कलर का है। मैंने रेड कलर का मांगा था लेकिन इन्होंने ऑरेंज कलर का भेजा है। तो खैर सभी कलर इसके अच्छे लगते हैं दोस्तों। और इसकी रिपोर्ट करने के लिए मैंने जो मिट्टी बनाई है उसमें एक तिहाई मैंने कोकोपीट मिलाया है और एक तिहाई गार्ड, garden soil और एक तिहाई मैंने वर्मी कंपोस्ट या पत्तियों की खाद दोनों मिलाकर डाला है इसमें। दोस्तों, इसमें कोको चिप्स या जो है कोयला होता है, लकड़ियों वाला कोयला जो होता है, वो भी आप डालें तो अच्छा रहेगा। और परलाइट भी अगर थोड़े, थोड़ी बहुत एक दो मुट्ठी आप डाल दें तो जो मीडिया है वो बहुत पोरस हो जाता है, तो उसको भी आप डालें। और एक मुट्ठी नीम की खली तो बनता ही है, तीन पॉट के लिए मैंने एक मुट्ठी मिलाया है इसमें नीम की खली। तो ये भी ज़रूरी है दोस्तों पौधों पौधों में फंगस नहीं लगने के लिए। तो ये सब मिलाकर मैंने मीडिया बनाया है। और गमले को भरने के लिए मैंने नीचे में होल को, होल के पास काफ़ी सारे सूखे पत्ते डाले हैं, ताकि पोरस होने के साथ ही इसके जो होल्स हैं वो ब्लॉक हो जाए और धीरे धीरे सूखे हुए पत्ते जो हैं पत्तियों की खाद में तब्दील हो जाए। यही मैंने सोचकर नीचे में काफ़ी सारे सूखे पत्ते रखे हैं। करीब करीब वन फोर्थ मैंने सूखे पत्तों से ही ये भर दिए, दिया है गमला। और दूसरी सावधानी हमें पॉट के सिलेक्शन की भी लेनी चाहिए कि anthurium को पाँच छः इंच से ज़्यादा बड़ा पॉट ना दे। अगर प्लास्टिक का पॉट हो तो ज़्यादा अच्छा रहे, नमी इसको चाहिए इस पौधे को, तो नमी हमेशा बरकरार बरकरार रहे। और ऐसा भी नहीं कि पूरा जो मीडिया है हमेशा पानी से तर रहे, बिल्कुल पोरस मीडिया होना चाहिए कि पानी डालें और कुछ ही देर में नीचे से, नीचे वाले होल से निकल जाए, ऐसा मीडिया होना चाहिए पोरस। और ये पॉट का सिलेक्शन भी वैसा ही होना चाहिए। देखिए मैंने पत्तों के, पत्तों से कितना सारा गमला भर दिया है और तब मैंने मिट्टी डाली है। मिट्टी थोड़ी सी डालकर तब मैंने इसके जो है anthurium के प्लांट को रखा है और बिना डिस्टर्ब किए हुए, क्योंकि ये कोको पिट में लगा हुआ था इसलिए मैंने इसको डिस्टर्ब नहीं किया है दोस्तों। और उसके बाद चारों तरफ से जो गले सड़े जड़ें हैं या पत्तियां हैं उसको भी आप रिमूव कर दें। जितनी भी वाइट जड़ें हैं वो नई ग्रोथ का सूचक होती है दोस्तों। और जितनी भी गली गले हुए जड़ हैं उनको भी आप ज़रूर हटा दें, क्योंकि उससे फंगस लगने का खतरा होता है। और बिना मैं रूट बॉल को डिस्टर्ब किए हुए एज it is लगा दे रही हूँ, केवल सली सड़ी गली जड़ों को हटाकर। और जो इसका क्राउन पार्ट है, जहाँ से ये पौधा ग्रोथ करता है या पत्तियाँ निकालता है, उसको हमेशा ऊपर की तरफ रखें, उसको कभी भी मिट्टी के अंदर न दबाएं। ये बहुत बड़ा टिप्स है anthurium के लिए। अगर वो नीचे दब जाता है तो वो ग्रोथ ख़त्म हो जाती है उसकी, और मिट्टी से दबने के बाद वो कभी भी ग्रोथ नहीं करेगा, दिन पर दिन वो सड़ता चला जाएगा और अंत में पौधा ख़त्म हो जाएगा। तो ये सावधानी जो है बहुत ज़रूरी है anthurium plant के लिए।
तो इस तरह से हम अगर anthurium को लगाते हैं तो रिज़ल्ट अच्छा मिलता है। देखिए मैं जितने भी ख़राब पत्ते हैं, आधी सूखी है या फिर गले हुए गली हुई जड़ें हैं, सभी को रिमूव कर रही हूँ और चारों तरफ से आप जो है मिट्टी को डाल दें, मिट्टी या जो मीडिया है आपका उसको डाल दें। देखिए कितना कितना भुरभुरा है ये हमारा मीडिया और इस तरह की मिट्टी ही बनानी है आपको anthurium के लिए। जैसा आप सकुलेंट के लिए मिट्टी बनाते हैं वैसा ही मिट्टी anthurium के लिए भी बनाएं और लेकिन पानी का ज़रूर ध्यान दें। ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी वाटरिंग नहीं करना है, एक दो इंच अगर ऊपर से सूख जाए तो आप इसको वाटरिंग करें। ठंड में तो करीब करीब सप्ताह लग ही जाता है इसको सूखने में। गर्मियों में दो तीन दिन में आप इसकी वाटरिंग करें। anthurium के प्लांट के साथ मैंने एक प्लांट मंगाया है बोगनवेलिया का, जो कि थाई वैरायटी बोगनवेलिया है दोस्तों। और इसके तो सारे पत्ते जो है सूख के गिर चुके थे, वहाँ से आया था, बिल्कुल डंडी डंडी ही आया है, लेकिन उसकी स्टेम जो है ग्रीन है। तो इसमें मैं थोड़ा मिट्टी ज़्यादा मिलाऊंगी, इसलिए मैंने गमले की दूसरी मिट्टी को इसमें डाला है, इसमें मिट्टी ज़्यादा है। तो बोगनवेलिया की इतनी पोरस मिट्टी की ज़रूरत नहीं है इसमें। जैसे आप और सभी प्लांट के लिए मिट्टी बनाते हैं वैसी ही मिट्टी बोगनवेलिया को भी चाहिए। तो उसको मैंने इस तरह से रिपोर्ट किया है। इसके लिए भी छोटा प्लांट के लिए पाँच इंच का ही गमला लिया है मैंने, पाँच या छः इंच का होगा। और देखिए सारी पत्तियाँ इसकी गल के गिर चुकी हैं, कुरियर में अंदर में ही गिर गिर चुका था, लेकिन देखिए डंडियाँ जो है ग्रीन है। तो ये इसको सर्वाइव करने का भी सेवेंटी परसेंट तो ज़रूर चांस है अगर इसको अच्छे से रिपोर्ट करके और इसकी इसकी सावधानी इसको बरता जाए इसके लिए। और रूट बॉल के लिए को मैं इसकी मिट्टी हटा रही हूँ क्योंकि लाल मिट्टी है अंदर में। लाल मिट्टी पूरा क्ले टाइप का होता है जो कि जकड़े हुए रहता है और जड़ों का विकास नहीं होने देता है। नर्सरी वाले तो लाल मिट्टी या चिकनी मिट्टी इसलिए भी उससे बाइंड करते हैं क्योंकि पौधा हिले ना, इसकी जड़ी जड़ें जो है डिस्टर्ब ना हो पाए और पौधे को कोई हानि ना पहुंचे, इसलिए लाल मिट्टी या चिकनी मिट्टी डाल देते हैं। तो इसको मैं रेड मिट्टी को हमें पूरा पूरी तरह से रिमूव कर रही हूँ दोस्तों, ताकि जड़ों का विकास अच्छे से हो सके। और इसके जड़ों के लायक मैंने इस बीच में गड्ढा बना लिया है और चारों तरफ से मिट्टी से भर दे, दे रही हूँ। और इसके साथ एक सावधानी और बरतूंगी, चूँकि इसमें एक भी पत्तियाँ नहीं है तो ये खाना कैसे बनाएगा, इसलिए इसको मैं प्लास्टिक से कवर कर दूँगी ताकि ग्रोथ जब शुरू हो जाए तब फिर इसको मैं निकाल दूँगी, प्लास्टिक को हटाऊँगी। तो ये सावधानी ये बोगनवेलिया के प्लांट के लिए मैं ज़रूर बरतूँगी क्योंकि इसमें एक भी पत्ती नहीं है और पत्ती को लाने के लिए ये काम तो हमें करना पड़ेगा।
दोस्तों इस तरह से रिपोर्ट करने से हमारे पौधे काफ़ी अच्छे से चलते हैं। नर्सरी से जो पौधे हम लाते हैं उस उनको हम एक सप्ताह के लिए छोड़ देते हैं, लेकिन जो आप ऑनलाइन मंगाते हैं वो आपको तुरंत ही लगाना होता है। और anthurium का प्लांट जब आया था तो मैंने इसको साफ फंगीसाइड वाले पानी में थोड़ा थोड़ा सा डिप कर दिया था, क्योंकि ये काफ़ी दूर से आया था दोस्तों और फंगस होने का चांस भी होता है। अगर कोई फंगस लगा रहता है वो ख़त्म हो जाता है इसके कारण। और करीब करीब ओवरनाइट मैंने इसको डिप करके छोड़ा था और सुबह में मैं इसको रिपोर्ट कर रही हूँ। और इस तरह से अब फिर साफ़ मिले हुए पानी से मैंने इसको वाटरिंग कर दी है। ये देखिए मैंने बोगनवेलिया के पौधे को प्लास्टिक से कवर कर दिया है और ये तीनों मेरे anthurium. तो उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, मेरी, मेरे टिप्स अच्छे लगे होंगे। और अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो बनता ही है। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, क्योंकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको उसी से मिलेगी। मिलूँ, मिलती हूँ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक happy gardening. Okay, bye bye my friends.